नमस्काब मैं हुदीत शिकाओ और आप देख रहे हैं जुनत्ता टीवी और सीधा ले चलते हैं आपको ही मार्चोल जोहां अटल टरनल का उद्गाटन हो चुका है और कि देश के यशस्वी पदानमंते नेंदर भाई मोदी जी के आगामन पर इस टरनल का उद्गाटन हुआ मैं आपका हार जी का विनंदन करता हूँ आपको बधाई देता हूँ और इस कारेकरम में उपस्तित होने के लिए मैं समझता हूँ कोबिट के चलते बहुत कठनायों के इस दौर में से भी आप वर्चुली नहीं एक्टुली हमारे बीच में आकर के उपस्तित हुए हम आपका हिर्दे से आभार व्यक्त करते हैं मैं आदनिये रक्षा मंत्री राजना सिंग्जी का भी अविनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ आप भी आज के इस कारेकरम में हमारे बीच में उपस्तित हुए आप पिछले कल से एक एक चीज़ को बारिकी से देखने के लिए यहां पर पहुँचे और आज के इस कारेकरम में हमारे बीच में सेना के मनोबल को और हिमाचल परदेश के सभी भाई बेहनों को अपनी शुक कामने देने के लिए पहुँचे आप कभी मैं हिर्दे से आभार विक्त करता हूँ हमरे पॉस केहने के लिए शवद नहीं देभूमी हिमाचल परदेश ये देभूमी ही नहीं मैं समझता हूं ये वीर भूमी के नाम से भी जाना जाता है कभी भी देश के सामने कोई भी चुनावती आई ऐसी परसिती में हिमाचल भले ही परदेश छोटा लेकिन हिमाचल का योगदान उसमें हमेशा अपने आकार से बहुत ज़्यादा रहा है कारगिल का युद्ध हुआ अगर उसमें चार परमवीर चक्कर अगर पूरे देश को मिले उसमें से दो परमवीर चक्कर हिमाचल फदेश के उन वीर सबूतों को मिले और उसकी भी योगदान में हिमाचल पीछे नहीं रहा और आज ये टनल जब मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी बाधा लाहूल के लोगों के लिए रहती थी चार महिने के लिए आना जाना बंद हो जाता था कोई बिमार हो जाता था हमें कहा जाता है कि हेलिकॉप्टर भेजो और हेलिकॉप्टर भी अगर हम भेजते रहे तो परसितियं कई वर ऐसी बन जाती कि रोतांग दर्रे से बापिस मुरना पड़ता था मौसम खराब होता था हवाएं बहुत तेज चलती है ऐसी परसिती में बहुत कठिनाई के दौर में से जब लाहौल के लोगों को गुजरना पड़ता था वो भी बहुत सरल हो गया इस टर्नल का बहुत बड़ा योगदान प्रेटन की दिश्टी से भी रहेगा प्रेटन के लिए हमना टर्नल टूरिजम को आपस में जोड़ने का एक कारिकरम बनाया है और मुझे इस बात की प्रसंद है कि जब भी हम दिल्ली आदनिय पदान बंतिजी से जब हमारा किसी भी कारिकरम में किसी भी मुलाकात में जब बात होती थी टैनल के जिकर के बिना कोई बात, इस टैनल के जिकर के बिना कोई भीज मुलाकात पूरी नहीं हुए हमेशा आप कहते थे टैनल का कितना काम हुआ, कितना काम बाकी रहता है, कब तक बन करके त्यार होगी इन सारी बातों को लेकर गे, टैनल के साथ टूरिजम को जोड़ना, ये सारी बातें आपने मार्गदेशन के रूप में हमको दी, हमें असर इसको जो सौथ पोर्टल है, यहां पर भी टूरिजम डेस्टिनेशन डवलप करने के लिए प्लैन किया है, उसको हम आप से एक्सप् ये टैनल जो है आगे ले लदा के लिए जिस पकार से जिकर हम से पहले यहां पर हरफार सिंगी न किया, तुमें समस्तों की बहुत बड़ा एक रास्ता आने वाले सुमय में चाहे कारगिल जाने की बात है, चाहे ले जाने की बात है, चाहे हमारा पांगी का इलाका, में कहना चाहता हूं, ये टैनल दस हाजार चालिस फीट की हाइट पर बनने के पश्चात, हिमाचल इस थोटे से परदेश को आपने राश्टी नहीं पूरे विश्व में एक अलग कहचा दी है, विश्व में इसलिए, क्योंकि इस उंचाई पर दूसरी टैनल इतनी लंबी कोई नहीं है, नाइन पॉइंट जिरो टू किलो मेटर की है, और जिस परकार चाहे बियारो की ओर से यहां पर बताया गया, कि परिश्चितियां बहुत कठिन थी, जचिल थी, एक दौर बीच में ऐसा भी आया कि क्या किया जाए, आगे बढ़ा जाए, तो कैसे बढ़ा जा था, छेसो मेटर का वो, सिर्फ छेसो मेटर का और लगवख लगवख चार वर्ष उस दोर में लगए, उस उसको पार करने में लगए, लेकिन फिर भी हिमत नहीं आ रही, इसलिए मैं बियारो की सारी टीम को, सभी आदिकारियों को, सभी इंजिनिर्स को, बहुत बहुत भाई देता हूँ, और आज की कारिकरम में एक पर फिर से आदनियों परदान मंत्री जी का मैं हिर्दे से आभार व्यक्त करता हूँ, आप यहां आए, हम सब का बहुत होसला बढ़ा, हिमाचल आपके दिल के बहुत करीब है, आप हमेशा हिमाचल को अपने घर की तरा मानते हैं, आटल जी भी कहते थे और आप भी उसी परकार से अपनी भावनाओं को हमारे साथ जोड़े हुए हैं, और यह हमारे लिए बहुत बड़ी प्रसंता की बात है, आज की इस कारिकरम में हमारे रक्षा मंत्री राजना सिंग जी आपने हिमाचल का कोई बिधान सब अक्ष प्रस्तित हुए हैं, आप आए हैं, मिले हैं, लोगों से बाचीत किये हैं, सब हम को संबोधित किया है, आप भी आज के इस कारिकरम में हमरे बीच में हम सब को होसला देने के लिए, हम सब को शुब कामना हैं, आशरबा देने के लिए यहां उपस्तित हुए, आपका भी मै हिर्दे से अविनंदन करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जाहिन